हम एक्सरसाइज 2.2 के सिक्स टू इलेवन क्वेश्चंस कवर करने लगे हैं, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सिक्स से क्वेश्चन नंबर इलेवन तक। क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़ रहा हूँ। थ्री कंजिक्यूटिव इंटीजर्स कंजिक्यूटिव का मतलब आपको पहले ही बता दूँ कंजिक्यूटिव का मतलब होता है लगातार, ठीक है? जैसे अगर पहला वन है, अगला टू आएगा, उससे अगला थ्री आएगा, ठीक है? लगातार इंटीजर्स तीन लगातार इंटीजर्स का जो प्लस है वो फिफ्टी वन है। ऐड करते हैं तो वो फिफ्टी वन बनाते हैं। तो तीन लगातार इंटीजर्स है, अगर पहला इंटीजर हम एक्स लेट कर ले let first integer be x तो सेकंड इंटीजर क्या होएगा? जैसे पहला इंटीजर वन है तो अगला क्या होएगा? टू होएगा, अभी बताया कि कैसे? उससे प्लस वन करा ना उसमें वन में तो एक्स प्लस वन कर दो। मतलब जितने भी इंटीजर कहे हो इन्होंने x x plus one x plus two x plus three ऐसे करते जाओ। तीन इंटीजर्स कहे हैं तो फ़र्स्ट ये हो गया सेकंड ये हो गया और थर्ड इंटीजर क्या हो जाएगा एक्स प्लस टू अब इन तीनों का ऐड बोला इन्होंने। ऐड मतलब इन तीनों का प्लस इसका भी इसका भी और इसका भी। कितना आ रहा है? फिफ्टी वन अब x x और x को प्लस कर दो, तीनों को कितना हो जाएगा? थ्री एक्स नंबर नंबर को आपस में प्लस कर दो लाइक टर्म्स को वन और टू कितनी हो जाएँगी? थ्री अब प्लस का थ्री उधर जाके, ये वाला माइनस थ्री अब थ्री इधर क्या हो रहा है? कोई साइन ना हो तो क्या हो रहा होता है? मल्टीप्लाई उधर जाके क्या हो जाएगा? डिवाइड ये सिक्सटीन आ गया। लेकिन हमने सिर्फ़ एक इंटीजर नहीं निकालना, तीनों निकालना है। What are these integers तीनों इंटीजर्स पूछे हैं। तो यहाँ पे लिख देना second integer is equal to x plus one मतलब कि sixteen plus one is equal to second ठीक है? Sorry is equal to seventeen अब यहाँ पे लिख दो third integer is equal to x plus two मतलब कि sixteen plus two is equal to कितना आ जाएगा? एटीन ठीक है? आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the sum of three consecutive multiples of eight is triple eight फिर से वही है कंजिक्यूटिव मल्टीपल्स बोले हुए हैं, है ना? तो कंजिक्यूटिव मल्टीपल्स में पहला क्या आएगा? Let first multiple be x ठीक है? फिर अगला x plus one फिर अगला x plus two second और थर्ड यहाँ आप खुद लिख देना। लेकिन किसके मल्टीपल्स हैं? एट के है ना? तो अगर एट के मल्टीपल्स हैं तो आपने वही चीज़ करनी है, यहाँ पे प्लस ही करना है, ठीक है? सम बोला हुआ इन्होंने साफ़ साफ़ बट आपने सबके आगे एट लगा देना इसके आगे भी एट इसके आगे एट ऐसे नहीं लगाना ब्रैकेट में लगाना क्योंकि ये दोनों से मल्टीप्लाई होएगा। इसके भी आगे भी एट ब्रैकेट में लगाना है। Is equal to में कितना आ रहा है आंसर ट्रिपल एट दिया हुआ है क्वेश्चन में इन्होंने, ठीक है? क्वेश्चन साथ साथ रीड आउट करो। तो अब हम इसको सॉल्व कर देंगे। एट एक्स एट को सिर्फ़ एक्स से नहीं मल्टीप्लाई करना होता है एट को वन से भी करना होता है तो एट वन ज़ा एट हो जाएगा। यहाँ भी एट एक्स ज़ा एट एक्स एट को टू से करो कितना हो जाएगा? Sixteen is equal to triple eight आ गया। ठीक है जी। अब एक्स एक्स वाले आपस में प्लस करो एट एक्स और एट एक्स हो गए सिक्सटीन एक्स सिक्सटीन एक्स और एट एक्स हो गए twenty four x plus eight और सिक्सटीन कितने हो जाएँगे? ट्वेंटी फोर ठीक है जी। प्लस का ट्वेंटी फोर उधर जाके क्या होने वाला है? माइनस का twenty four eight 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 में से ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो कितना बचेगा? एट सिक्सटी फोर ठीक है? ट्वेंटी फोर इधर मल्टीप्लाई इधर जाए क्या हो जाएगा? डिवाइड। इसकी आप आराम से कटिंग कर दो टू टू से। टू ट्वेल्व ज़ा, टू फोर थर्टी टू ज़ा, टू सिक्स ज़ा, टू टू ज़ा, टू वन ज़ा, टू सिक्स ज़ा, ठीक है? सिक्स से इसकी डायरेक्ट कटिंग कर दो, सिक्स थ्री ज़ा, एटीन, ठीक है, थ्री बचा थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स ज़ा thirty six, thirty six answer आ गया, ठीक है। अब यहाँ थर्टी सिक्स आ गया, अब यहाँ पुट तो आप खुद कर लोगे ना, थर्टी सिक्स प्लस वन कितने हो जाएंगे थर्टी सेवन, ठीक है, थर्टी सिक्स प्लस टू कितने हो जाएंगे थर्टी एट, ठीक है। लेकिन एट से मल्टीप्लाई भी कर देना, इसका आंसर आप खुद निकालो, ठीक है। यहाँ पे एक्स कितना है हमारा थर्टी सिक्स, ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर देना एट से, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर देना, यहाँ थर्टी सेवन को एट से मल्टीप्लाई कर देना, यहाँ थर्टी एट को एट से मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आता रहेगा। अब थ्री कंजिक्यूटिव इंटीजर्स हैं, <clears throat> multiply by two three four है ना, थ्री कंजिक्यूटिव इंटीजर्स मतलब वही पहला एक्स, अगला एक्स प्लस वन, उससे अगला एक्स प्लस टू, ठीक है। जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने यहाँ करा था ना एट एट एट, आपको यहीं कर लेना चाहिए था, इसमें भी ना एट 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 यहीं कर लेना, ये मैंने यहाँ डायरेक्ट बताया था, यहाँ भी कर लेना, यहाँ भी लिख देना इसको, ठीक है। अब यहाँ पे मैं करेक्ट कर देता हूँ ये चीज़, टू थ्री फोर से मल्टीप्लाई करना है कंजिक्यूटिव इंटीजर्स को, मतलब पहला टू से मल्टीप्लाई होएगा, दूसरा थ्री से और तीसरा फोर से, ठीक है। इससे सम और ईजी हो जाएगा। एड अप टू कितना है सेवेंटी फोर, तो ये कितना हो जाएगा two x plus three x plus one. Add क्यों कर रहे हैं, इसके बीच में प्लस का साइन क्यों डाल रहे हैं, ये आप समझ चुके हो ना कि एड अप लिखा हुआ है। Is equal to में कितना है सेवेंटी फोर। थ्री को एक्स से करोगे तो थ्री एक्स, अभी अभी बताया दोनों से करना होता है, थ्री वन जा थ्री हो जाएगा, फोर को एक्स से करोगे फोर एक्स, फोर टू जा कितना हो जाएगा eight, is equal to seventy four. X x वाले आपस में प्लस करो, two x plus three x five x, five x plus four x nine x, number number आपस में प्लस करो, थ्री और एट कितने हो गए इलेवन, प्लस के इलेवन को उधर भेजना होगा है ना, तो प्लस के इलेवन उधर जाके क्या हो जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है। ये भी पता होगा नाइन के टेबल में सिक्सटी थ्री सेवन पे आता है, ठीक है। यहाँ पे सेवन पुट कर दो, ठीक है, यहाँ पे भी सेवन पुट कर दो इस वाले में, यहाँ पे लिख देना फर्स्ट सेकंड और थर्ड इंटीजर, यहाँ पे भी सेवन पुट कर दो, ये हो जाएगा टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ये हो जाएगा थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, सेवन और टू कितने हो गए नाइन, ये हो जाएगा फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। Question number nine, the ages of Rahul and Haroon are in the ratio five ratio seven. जो एजेस है इनकी।